पुलिस अधिकारियों के बहुत सारे रूप हमने देखे हैं। कभी हम बेरहम पुलिस अधिकारी को देखते हैं तो कभी कोई पुलिस अधिकारी लोगों की मदद करता दिख जाता है। लेकिन आज हम आपको एक ऐसे पुलिस अधिकारी के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्होंने अपना स्कूल खोल लिया है और गरीब बच्चों को निःशुल्क शिक्षा देते हैं। इस पुलिस अधिकारी ने अभी तक लगभग 50 से भी ज़्यादा स्कूल खोले हैं और सभी स्कूल में पढ़ाने का काम चल रहा है। उनकी हर स्कूल में टीचर बच्चों को हर विषय की पढ़ाई करवाते हैं और पुलिस अधिकारी बच्चों से इस पढ़ाई के बदले एक भी रुपया नहीं लेते, यानी कि इन सभी स्कूलों में फ्री में पढ़ाई होती है और पुलिस अधिकारी का नाम विकास है। विकास ने यूपी के सहारनपुर में 25 से 30 स्कूल खोले हैं, बुलंदशहर में पाँच, रुड़की में पाँच और बिजनौर में भी पाँच स्कूल खोले हैं। विकास ने जितने भी स्कूल खोले हैं ये सभी स्कूल सुदूर गांव में है, जहां पर सरकार के द्वारा बच्चों तक शिक्षा नहीं पहुंच पाती है। वहां पर विकास अपने पैसे से स्कूल खोलकर पढ़ाई करवाते हैं। अब नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं Janta Junction. विकास सहारनपुर के रहने वाले हैं और 2016 में यूपी पुलिस में इनकी नौकरी कांस्टेबल के पद पर हुई थी और उसके बाद पुलिस की ट्रेनिंग खत्म हुई और सबसे पहली नौकरी उनकी बिजनौर जिले में हुई थी, जिसके बाद 2017 में विकास को सबसे पहली बार ये ख्याल आया कि वो स्कूल में बच्चों को पढ़ाएंगे और उन्होंने धीरे-धीरे करके पढ़ाना शुरू किया और आज उन्होंने लगभग डेढ़ सौ स्कूल खोल लिए हैं। विकास के हर स्कूल में लगभग डेढ़ सौ बच्चे पढ़ते हैं और उनके स्कूल का नाम कॉन्स्टेबल विकास की पाठशाला है। स्कूल में पढ़ने वाले लगभग पंद्रह से बीस छात्र की नौकरी पुलिस में हो चुकी है और इसी स्कूल के कई छात्रों की नौकरी रेलवे विभाग और शिक्षक के पद पर भी हुई है। विकास का कहना है कि उनके मन में बच्चों को पढ़ाने का ख्याल इस वजह से आया क्योंकि गांव में कोचिंग सेंटर की सुविधा नहीं थी और ना ही बच्चों के पास पढ़ने लिखने की कोई सामान ही थी, यानी कि बच्चों के पास पढ़ाई करने के लिए किताबें और कॉपी भी नहीं थी। इस वजह से सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए उन्होंने ये निर्णय लिया कि वो बच्चों को पढ़ाएंगे। विकास ने कहा कि जब मैं अपने विद्यार्थी जीवन में पढ़ाई करता था तो मेरे वक्त में भी इन सभी परेशानियों को मुझे झेलना पड़ता था और इस वजह से मैं इन गरीब बच्चों का दुख समझ सकता हूँ और बस 2017 में ही मैंने ये ठान लिया था कि मैं बच्चों को पढ़ाऊंगा। विकास कहते हैं कि मैं लगभग हर सब्जेक्ट की पढ़ाई बच्चों को करवा लेता हूं और आज मेरे बच्चे पुलिस ऑफिसर के साथ-साथ रेलवे विभाग और शिक्षक के पद पर भी चले गए हैं। मुझे ये सब कुछ सोचकर बड़ा अच्छा लगता है कि 2017 में मैंने इसकी शुरुआत की थी और आज बच्चे पढ़ लिख कर बड़े-बड़े पद पर नौकरी कर रहे हैं। मैंने अब तक 50 स्कूलें खोली हैं और सभी स्कूल में लगभग डेढ़ सौ बच्चे पढ़ते हैं। कॉन्स्टेबल विकास की पाठशाला में पढ़ने वाली छात्रा अमृता कुमारी से जब बातचीत की गई तो उन्होंने बताया कि मैं पिछले डेढ़ साल से इस विद्यालय में पढ़ाई कर रही हूँ।
अभी मैं ग्यारहवीं क्लास की छात्रा हूँ और जब मैंने दसवीं की परीक्षा पास की थी तो उस वक्त मुझे अट्ठासी प्रतिशत अंक मिले थे और मैंने दसवीं की परीक्षा की तैयारी भी कॉन्स्टेबल विकास की पाठशाला से ही की थी। छात्रा अमृता ने यह भी कहा कि मैं गुरु विकास सर को बहुत धन्यवाद करती हूँ, जिनकी वजह से हम लोग आज पढ़ाई कर रहे हैं और मैंने दसवीं की परीक्षा में उन्हीं के बदौलत अट्ठासी फीसदी अंक हासिल किए हैं। अगर विकास सर नहीं होते तो शायद मेरी पढ़ाई भी बंद हो जाती। विकास सर हमें बहुत अच्छे से पढ़ाते हैं और हमसे एक भी रुपया नहीं लेते हैं। अमृता ने ये भी कहा कि जब पहले पुलिस आती थी तो मुझे बहुत डर लगता था और मैं डर से अपने घर के अंदर चली जाती थी, लेकिन आज केवल विकास सर की वजह से ही अब पुलिस अधिकारियों से मुझे डर नहीं लगता है। विकास सर पुलिस की वर्दी में ही हम लोगों को पढ़ाते हैं और इसी वजह से मेरा भी डर खत्म हो गया है। बाकी आज भी हमारे जहन में पुलिस अधिकारियों के प्रति घुसखोर, निर्दयी और खौफनाक तस्वीर बनी हुई है, लेकिन जब हम यूपी के कॉन्स्टेबल विकास सर के जैसे पुलिस अधिकारी को देखते हैं तो हमारे जहन में लोगों की मदद करते पुलिस अधिकारी की छवि एक खूबसूरत छाप छोड़ती है। बाकी विकास सर वाकई में एक बेहतरीन काम कर रहे हैं और आप गरीबों के मसीहा कॉन्स्टेबल विकास के बारे में क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की खबरों के लिए Janta Junction देखते रहिए। धन्यवाद।